भारत को स्वदेशी बनाने की लड़ाई लड़ने वाले, 3700 से अधिक विदेशी कमपनियों की लूट से साधान करने वाले और बिना दवा के स्वस्त रहने के जीवन विज्ञान को सिखाने वाले राजियू भाई ने 23 सालों में 12,000 से अधिक व्याख्यान देकर देश वासि राजियू भाई ने किसानों को समझाया कि किस तरह वे सस्ति खेती कर सकते हैं, विद्यारतियों को समझाया कि उनकी प्रतिभा किस तरह विदेशी कमपनियों और विदेशों को समरुद्ध बना रही हैं, आम आदमी का किस तरह शोशन हो रहा हैं, हम किस तरह फिर से गुला हमारे छे लाग से अधिक क्रांतिकारियों ने अपने प्राणों की बाजी लगा कर जिस भारत को आजाद कराया उसी भारत को किस तरह आज की राजनेता और अधिकारी लूट रहे है। स्वदेशी बनाने का संकल पले। प्रासों के बाद मिलता है ये आपने कई बार सुना होगा। आपके पूर्व जनम के बहुत सत्कर्म हो तो आपको मनुष्य शरीर मिलता है। और बागवट जी ने एक जगे कहा है कि आप ही हैं जो मोक्ष धारन कर सकते हैं। ऐसा कहा जाता है इस देश में कि जानवरों में, पशु पक्षियों में और कीडे मकोडों में मोक्ष की इस्थती नहीं आती। मनुष्य योनी ही हैं जिसमें आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। तो उनकी मोक्ष की परिभाशा बहुत सुन्दर है। मोक्ष क्या है? हम सब लोगोंने कई बार अलग-लग समय, अलग-लग लोगों से सुना होगा कि मोक्ष ऐसा है, मोक्ष ये है। बागवटी जी की परिभाशा बिलकुल साफ और सरल सीधी है, वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति, मनुष्य, इस्त्री हो या पुरुष कोई भी, अपने दुखों को दूर कर ले और दूसरों के दुखों को दूर करने का काम करें, वही मोक्ष का अधिकारी है। जो व्यक्ति, मनुष्य, अपने दुखों को दूर करें, और दूसरों के दुखों को दूर करने का सतत प्रयास करें, उसमें सफलता मिले ना मिले, सफलता की बात नहीं कहते हैं वो, वो ये कहते हैं कि प्रयास करें, इमानदारी से प्रयास करें, तो उसको मोक्ष होता है। माने इस परिभाशा को अगर आप थोड़ा व्यापक करें, दुखों से मतलब क्या? तो बागबटी जी कहते हैं कि तीन तरह के दुख सारी दुनिया में है, मनुष्य को भी है, हर एक को है, एक तो देहिक दुख, शरीर का दुख, देहिक दुख, दूसरा है दैविक दुख, भगवान का दिया हुआ कोई दुख, जो आपके शरीर से अलग है, भगवान ने आप गरीब हो गए या अचानक से आपके घर में कोई दुरगटना हो गई आग लग गई धरती कम पा गया भू कम पा गया आपका घर तूट गया सब कुछ तहस नहस हो गया सुनामी आ गया ये दैविक दुख और तीसरा और आखरी दुख है भौतिक दुख भौतिक दुख म और दूसरों को मुक्त करने का रात दिन प्रयास करे वही मोक्ष का अधिकारी है आगे के सूत्र में वो ये कहते हैं कि अगर आपने अपने जीवन के तीनों दुख दूर कर लिए और आप दूसरों के दुखों को दूर करने के लिए कुछ नहीं करते तो माफ कीजे आप करके तपस्या करते हैं तो उनकी जो तपस्या है हिमाले की वो अपने दुखों को दूर करने तक सीमित है अगर वो वापस हिमाले से लोटकर समाज के दुख को दूर नहीं करेंगे तो किसी को भी मोक्ष नहीं होगा बागवटी जी कहते हैं कि कोई सद्ग्रहस्त व्यक्ति है वो स्वामी नहीं है महात्मा नहीं है तपस्वी नहीं है लेकिन अगर वो अपने दुखों से दूर करते हुए दूसरों के दुखों को दूर करने के काम में लगा हुआ है तो वो कहते हैं कि वो तपस्या करने वाले से ज्यादा बहतर है बले ही वो सद ग्रहस्त है और वो ये कहते हैं कि ज्यादा समय बागवटी जी मानते हैं कि सद ग्रहस्त ही है जो दूसरों के दुखों को दूर करने में ज्यादा मदद कर सकते हैं क्योंकि उन दुखों का अनुभव उन्हें है जिसका दुख वो दूर कर इसका मतलब ये है कि बागवटी जी की परिभाशा में ग्रहस्ती होना माने सद ग्रहस्त होना ज्यादा बड़ी बात है। दूर करने के काम में सतत लगें बले प्रयास आपका सफल हो नहो। सफलता की बात वो नहीं कहते हैं वो ये कहते हैं कि सफलता सफलता वो सब ईश्वर के हाथ में हैं आपके हाथ में नहीं हैं आप अगर प्रयास कर रहे हैं तो पक्का मानिए कि आपकी मोक्ष में जाने की तै भिषक शरीर का दुख, दूसरा है देविक दुख, भगवान Okay और तीसरा है भौतिक दुख. तो आपसे भौतिक दुख की बात करना मैं समझता हूं कोई जरूरी नहीं है क्योंकि आप जिस वर्ग से आते हैं आपको भौतिक दुख तो मैं मानता हूं नहीं हैं, तो उस पर स में खराब करने से ज़्यादा फाइदा नहीं आप से जब से ज़्यादा में बात करूँगा जिसकी जरूरत भी है आपको वो देहिक दुख के बारे में बात करूँगा आपका शरीर शरीर का दुख दूर कैसे करें तो बागवट जी का सूत्र है वो ये कहते हैं कि शरीर दुख दूर करने में सबसे बड़ी भूमिका इसकी है। अगर शरीर का पेट और बाकी अंगों के बारे में प्रतिशत के हिसाब से तुलना करें, तो 90 प्रतिशत दुख पेट से है। नब्बे प्रतिशत बीमारियां हमारे जीवन की पेट से जुड़ी हुई है। पहली बाग जो मैंने आपको पहले दिन कही थी, कि जिन्दगी की बीमारियों में 85 प्रतिशत ऐसी हैं जिनको आप खुद ठीक कर सकते हैं। मात्र 15 प्रतिशत हैं जिन में विशशक की जरूरत है। अब बाग बट्ट जी की दूसरी महत्तों की बात हमेशा याद रखिए। कि जितनी बीमारियां हैं उन में 90 प्रतिशत पेट से हैं, 10 प्रतिशत पेट के बाहर से हैं। और उन 10 प्रतिशत में एक्सिडेंट भी शामिल है, आपका ब्रेन हेमरेज भी शामिल है, पेरलिसिस भी शामिल है, हरट अटेक भी शामिल है, बगरा बगरा। बागी सब पेट से हैं। तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपके जीवन का सबसे महतुपूर अंग है शरीर के लिए और आपको दुख से बचाने के लिए। तो जीवन में पेट से होने वाला कोई दुख नहीं होगा, माने 90 प्रतिशत बीमारियां नहीं होगी, और ये 90 प्रतिशत बीमारियों की संख्या अगर गिनू, तो 148 है, माने आज से मैं जो सूत्र बताने जा रहा हूँ, इनका पालन अगर आप करेंगे, तो आप अपने जी इस बत की बीमारियों का इलाज करना, वह अंग्रेजी में अक्सर आपने सुना है, प्रिवेंशन इस बैटर देन क्योर, तो आप अगर बीमारियों से बच रहे हैं, तो वो कहते हैं कि ये सबसे महत्तुका है, तो आप उनको आज के सूत्रों को थोड़ा जादा ध्यान से स सुन रहे हैं, लेकिन आज के जो सूत्र हैं, वो जिन्दगी का फंक्शनल हिस्सा हैं, आप जानते हैं कि कोई भी सिद्धान्त होता है, उसका एक हाइपोथिस होता है, और उसका एक फंक्शनल पार्ट होता है, तो आज से जो शुरू हो रहा है, वो फंक्शनल पार्ट है, इस functional part में सबसे पहला सूत्र बागवट जी का बागवट जी के लिए उनके 7000 सूत्र सभी महत्यूके हैं सभी महत्यूके उन 7000 में से मैंने कुछ चुन कर निकाले हैं जो मुझे लगता है 2007 के हिसाब से बहुत महत्यूके है हो सकता है 3000 साल पहले कोई सूत्र बहुत महत्यूके हो और अब 2007 में हमारी जीवन शैली के हिसाब से वो उतने महत्यूके ना हो क्योंकि बागवट जी ने जिस जीवन शैली में रहते हुए वो सूत्र लिखे है वो रिशी मुनियों की जीवन शैली है आपकी जीवन शैली और रिशी मुनियों की जीवन शैली में थोड़ा अंतर है तो आपकी जीवन शैली के हिसाब से मैंने जो सूत्र निकाले और जिनकों मैं महत्यूका क्रम देता हूँ उसमें सबसे पहला सूत्र संस्कृत में वो कहते हैं कि पेट जिन्दगी मर आपका अच्छा रहे दुरुस्त रहे इसका मतलब यह है कि आप जो कुछ भी खा रहे हैं उसका ठीक से आप पाचन करते रहे वो कई बार यह लिखते हैं अपने सूत्रों में कि खाना महत्यूका नहीं है खाने को पचाना महत्यूका है आपने खाने को खाया यह इतना महत्यू नहीं है जिसको आपने खाया उसको पचाया यह ज़्यादा महत्यूका है क्योंकि भोजन पचेगा तो रस बनेगा उसी रस में से मास, मजजा, रक्त, मल, मूत, वीर, मेद ये सब बनेगा, आस्तियां बनेंगी और वही आपके शरीर के लिए आगे जीवन में काम आएंगे तो खाया वो महत्तुका उससे भी ज़्यादा महत्तुका खाया हुआ पचाया तो वो कहते हैं कि पेट हमेशा दुरुस्त रहे पाचन क्रिया आपकी हमेशा अच्छे से चलती रहे इसके लिए पहला सूत्र उन्होंने लिखा भोजनांते विशमवारी, ये पहला सूत्र मेरे हिसाब से, उनके हिसाब से ने मेरे हिसाब, पहला सूत्र भोजनांते विशमवारी इसका सीधा सार्थ है, भोजन के अंत में पानी पीना, विश पीने के बराबर है, सूत्र ये है, भोजन अंते, भोजन अंते, आप जानते हैं संस्कृत में मिला के कहने की परंपरा है, भोजन अंते, भोजन के अंत में, भोजन अंते विशमवारी, विश, समस्ते हैं आप जह जहर जैसा, क्या है पानी, भोजन के अंत में पानी जहर के जैसा है, विश के जैसा है, ये सूत्र है, अब इसको थोड़ा व्याख्याइद करता हूँ ताकि समझ में आए, भोजन के अंत में पानी विश के जैसा है, ये बात वो कह रहे हैं, इसको समझना चाहिए कि क्या कह र पाए बागवट्टी जी ने एक सूत्र में ये कहा है कि हमारा जो शरीर है इसका जो मुख्यो स्थान पेट है इसमें एक इस्थान होता है पेट के अंदर नाभी लेफ्ट साइड में नाभी से थोड़ा उपर जहां मेरा हाथ रखा हुआ है इस इस्थान को कहते हैं जर्थर तो ये जो जठर इस्थान है बागवट्टी जी कहते हैं कि इसमें अगनी प्रदीप्त होती है उसी को कहते हैं जठरागनी जठर अगनी जठरागनी तो वो कहते हैं कि जो आपका जठर इस्थान है इसमें अगनी प्रदीप्त होती है और भोजन जो कुछ भी आप करते हैं वो पहले जठर में ही जाता है आमाश्रे में एकठा होता है वहाँ अगनी प्रदीप्त होती है वो अगनी भोजन का पाचन करती है ये है महत्तु की बाद अब अगनी प्रदीप्त हुई आपने भोजन किया अगनी प्रदीप्त हुई और बागवट्टी जी इसके लिए एक सुंदर शलोक लिखा है, लंबा है, लेकिन हिंदी में बताता हूँ, वो ये कहते हैं कि खाते ही अगनी प्रदीप्त होती है, ऐसे ही जैसे आप बिजली के स्विच को अन करते ही लाइट जलती है, ये आटोमेटिक है, अपने आप होती है, आपने रोटी का पहला टुकडा मुह में डाला, और जैसे ही टुकडे को चवाना शुरू किया, लार बनना शुरू हुआ, तुरंत अगनी प्रदीप्त हो जाती है, पहले ही टुकडे में, तो ये अगनी प्रदीप्त हुई, अब आप जो भोजन कर रहे हैं, ये इस अ सब कुछ बनेगा, तो वो कहते हैं, आपने जैसे ही भोजन किया, अगनी प्रदीप्त होई, अब ये अगनी भोजन को पचा रहे हैं, और आपने भोजन पूरा करते ही पानी पी लिया, गड़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ तो आपके पेट में खाना खाते ही अगनी जल रही है अब आपने पीछे से गिलास दो गिलास पानी पी लिया कोई-कोई लोग तो लोटा भरके पी लेते हैं कई-कई लोग तो भोजन से जादा पानी पी लेते हैं तो ये जो पानी गया इसने अगनी को शांत कर दिया, अब अगनी शांत हो गई, तो फिर बागवट जी कहते हैं, भोजन पचेगा नहीं, वो सड़ेगा, अब उन्होंने बीसियों सूत्र लिखे हैं, कि भोजन पचेगा तो क्या होगा और भोजन सड़ेगा तो क्या होगा, म वायू और ये वायू आपकी जिंदगी हराम कर देगे और ये वायू की तीवरता जब बढ़ेगी तो गले में जलन होगी छाती में जलन होगी पेट में जलन होगी फिर और ज्यादा तीवरता अगर ये हो गई वायू तो ये शरीर में जाएगी घूमेगी क्योंकि वायू को पकड़ना मुश्किल है जहाँ स्ठान मिलता है वहीं जाती है तो यह वाईू पूरे शरीर में गुमेगी तो सिर गुमेगा आपको चक्कर आएंगे सिर में दर्द होगा पीठ में भी दर्द हो सकता है हिर्दा-इस्ठान पर भैंकर दर्द हो सकता है कई बार तो इतना दर्द होता है कि आपको लगेगा कि हर्ट अटेक आ गया लेकिन वो वायू का दर्द है हर्ट अटेक नहीं और ये जो वायू बनी भोजन के सडने से इसी वायू मैंसे बागवट जी ने सूची बनाई है कि 103 रोग पैदा होंगे 103 सबसे पहला रोग है उसमें एसिडिटी हाइपर एसिडिटी ज्यादा दिन अगर आपने ये चक्कर चलाया पानी पीने का तो अलसर पैप्टिक अलसर और ज्यादा दिन चक्कर चलाया तो बवासीर मोडवयार भगंदर ये सब रोगों की सूची है और अंत का एक रोग है कैंसर करकरो 130 वे नमबर पर उन्होंने लिखा है करकरो मने एसिडिटी से शुरू होकर आप कैंसर तक की यात्रा कर सकते है तो वो ये कह रहे है कि जिस काम से वायू पैदा हो और वो वायू आपके सड़े हुए भोजन में से निकले और बाद में बागबटी जी कहते हैं वो भी बता देता हूँ वो दूरु का सूत्रे लेकिन यहीं पर ले आता हूँ उसको कि आपका जो भोजन सड़ेगा इसको ध्यान से सुनिएगा तभी भोजन में से बागबटी जी के शब्द दूसरे हैं मैं आज के शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ तभी कॉलेस्ट्रॉल बनेगा सड़े हुए भोजन का ही बाई प्रोड़क्ट है कॉलेस्ट्रॉल अगर भोजन का पाचन हुआ तो cholesterol शून में रहता है वो cholesterol जो आपको हानी पहुंचाता है आप जानते हैं शरीर में दो तड़े का cholesterol है एक good और एक bad अच्छा cholesterol माने HDL High Density Lipoprotein खराब cholesterol माने LDL और उसका शोटा भाई VLDL Very Low Density Lipoprotein तो बागवटी जी कहते हैं कि यह जो खराब cholesterol है वो रक्त में तभी आता है जब भोजन पेट में सड़ता है इसका माने जिनको cholesterol बढ़ रहा है या बढ़ा हुआ है वो ध्यान दें उनको भोजन पच नहीं रहा उनका भोजन सड़ रहा है तो cholesterol बढ़ेगा तो heart attack भी आएगा cholesterol बढ़ेगा तो घुटने भी जड़ हो जाएंगे सारी संधियां आपकी एकदम कड़क हो जाएंगी आपको चलना फिरना मुश्किल हो जाएगा दस कदम चलना मुश्किल हो जाएगा तो वो यह कहते हैं कि जब 103 बीमारियां एक छोटी गलती से आती हों तो वो गलती कभी करना नहीं माने भोजन के बाद कभी पानी पीना नहीं यह है सूत्र अब जैसे यह सूत्र पूरा हुआ तुरंत आपके मन में प्रशनाएंगे कि पानी कभ पीना पहला ही प्रशन तो बागवटे जी कहते हैं कि पानी कब पीना वो खुद ही उत्तर दे रहे हैं आगे के सूत्रों में क्योंकि शाहिद मालूम है कि मनुश्य की जिग्यासाएं हो नहीं वाली है तो पहले सूत्र में लिख दिया भोजन अंते विशमवारी कि भोजन के अंत में पानी मत पीओ अगले सूत्र में वो कहते हैं कि कम से कम डेड़ घंटे के बाद पानी पीओ अब ये जो डेड़ घंटे का कैलकुलेशन है ये क्या है ये बागवट जी कहते हैं कि जो आपने खाया वो आपके जठर इस्थान में देड़ घंटे तक अगनी के प्रभाव में रहता है देड़ घंटे तक और जानवरों के लिए भी उन्होंने बताया है वो कहते हैं कि जानवर जो कुछ खाते हैं उनके पेट में भी अगनी है जठर अगनी वहां चार गंटे तक अगनी का प्रभाव रहता है जानवरों के शरीर मनुष्य शरीर में 1-1,5 गंटे का उन्होंने बताया और 1-1,5 गंटे का वो बताया है तो अलग-अलग छेत्र के हिसाब से जैसे आप दख्शुन भारत में हैं, कोई उत्तर भारत में हैं, कोई पूर्वी भारत में अब मान लीजे उत्तरांचल का कोई आदमी इसी सूत्र को पढ़ेगा तो उसको तो अगनी का असर दो से धाई घंटे रहेगा पहाड़ वाला लेकिन आपके लिए मैं बात कर रहा हूं तो एक से डिड़ घंटा तो वो कहते हैं कि एक से डिड़ घंटे पेट में अगनी का प दिड़ घंटे के बाद पानी पीना ठीक है अब तुरंत आपके मन में सवाल आएगा भोजन के बीच में पीना के नहीं पीना और भोजन के पहले पीना के नहीं पीना बागबटे जी ने इसका उत्तर अगले सूत्रों में दिया है वो ये कहते हैं कि भोजन के पहले पानी पीना तो कम से कम 40 मिनट और अधिक से अधिक एक गंटा आपको सीधा सा हिसाब बताता हूँ 10 बजे खाना अगर खाना चाहते हैं तो 9 बजे से लेकर 9 बचकर 20 मिनट तक आप चाहें उतना पानी पी सकते हैं 9 बजे से लेकर 9 बचकर 20 मिनट तक और और बीच में पीना के नहीं तो इसके लिए बागवट्टी जी कहते हैं ये बहुत साइंटिफिक बात उनोंने कही है बहुत साइंटिफिक है वो कहते हैं कि अगर आपके भोजन में दो अन हैं दो दो अन मैंने एक रोटी खा रहे हैं आप वो गेहू है और दूसरा चावल खा रहे हैं तो चावल और गेहू दो अन है और सामनी रूप से आप सभी के भोजन में शायद दो यह अन होते हैं इसलिए मैं ये सुत्र कह रहा हूँ ये एक अन वालों के लिए नहीं हैं दो अन वालों जो दो अन खाते हैं भोजन में उनको एक अन्म की पूरती पूरी हुई और दूसरे की शुरू होने वाली है तो बीच का जो जंक्षन पॉइंट है इस पे पानी पीना मतलब इसका सीधा है रोटी पूरी हो गई अब आप चावल खाने की तयारी कर रहे हैं तो रोटी खाने के बाद चावल खाने से पहले आप जरूर पानी पीना लेकिन मात्रा कितनी तो वो कहते हैं दो या तीन घूट इतना ही उसके बाद जब दूसरा अन्म आपने शुरू कर दिया फिर नहीं फिर तो पूरा आप भोजनी करके उठिये अब आप भोजन कर लिया तो गला साफ करने के लिए थोड़ा एक दो घूट और पी लेना गला साफ करने के लिए पानी पीने के लिए नहीं है वो गला साफ करने के लिए है अब आपके मन में तुरंत एक प्रशना आएगा कि भोजन के अंत में क्या पीना फिर पानी तो नहीं पीना दिड़ गंटे तक तो नहीं पीना तो कुछ पी सकते हैं तो बागवट जी ने तीन चीज़ें बताई हैं उसके लिए पूरा सूत्र लिखा है कि भोजन के अंत में सबसे अच्छी चीज जो पीने के लिए है वो है वो है मठा दही का तक्रम जो शब्द उन्हों ने इस्तेमाल किया वो तक्रम तक्रम मने यही है लगबग छाच मठा के आसपास की चीज तक्रम वैसे तक्रम की उन्होंने परिभाशा दी है कि दही को खूब अच्छे से मठने के बाद उसका मक्खन जो निकल गया तो मक्खन निकाल कर जो बचा वो तक्रम मक्खन रह गया तो वो लसी लसी पीने के लिए नहीं कह रहे हैं तक्रम की बात रहे हैं तो आप भोजन के बात जो सबसे अच्छी चीज पी सकते हैं वो है छाच वो है मठा, मठा शब्द एकदम अच्छा है हिंदी का शब्द है शायद आप सब समझते हैं गुजराती हैं तो छाच आप अच्छे से समझते हैं तो छाच पी हैं या मठा पी हैं ये सबसे अच्छी चीज दूसरी सबसे अच्छी चीज उन्होंने बताई है वो है दूद दूद दूसरी सबसे अच्छी चीज़ और तीसरी सबसे अच्छी चीज़ बताई है फल का रस कोई भी फल का रस लेकिन वो कह रहे है मौसमी फल का रस जिस मौसम में जो फल आता है उसका रस माने मौसम के विरुद्ध के फल नहीं आज का मौसम आम का नहीं है तो आम का रस अभी पिये तो नहीं चलेगा आज का मौसम गन्ने के रस का है तो गन्ने का रस ही पिये थोड़े दिन के बाद संत्रे के रस का मौसम आ जाएगा तो संत्रे के रस का बागवट्टी जी कहते हैं कि जो चीज प्रकरती ने जिस समय में प्रचुर मात्रा में उपलब्द कराई हो उसका रस तो आप ये कहें कि कोल्ड स्टोरिज से लाया हुआ संत्रा और उसका रस निकाला या मुसम्मी का रस ये सर्वनाश करेगा सत्यानाश नहीं सर्वनाश करेगा वो ये कहते हैं कि भगवान ने और प्रकरती ने आपके शरीर के हिसाब से सारी चीजों को सेट किया है और वो कहते हैं कि भगवान ने इस प्रकरती को बनाया है तो बहुत ही सोच समझ कर बनाया एक एक माइक्रो कैलकुलेशन उसने किये तब आपको ये प्रकरती के साथ उसने रखा है तो प्रकरती में जब जो चीज बहुत मात्रा में हो उसी का रस जैसे अभी टमाटर का सीजन है तो आप भोजन के बाद टमाटर का रस पी सकते हैं भरपेट इस समय गन्य के रस का सीजन है तो भोजन के बाद आप गन्य का रस भरपेट पी सकते हैं जो भी थोड़े दिन में अंगूर का सीजन आ जाएगा तो भोजन के बाद अंगूर का रस पी सकते हैं संत्रे का, जब-जब जो सीजन आए, वो ध्यान रखना है, अब इसमें आगे एक सूत्र है, वो बहुत महर्तु का है, बागमटी जी कहते हैं, मठा या छाच कप पीना, दूद कप पीना, रस कप पीना, तो उसके लिए उन्होंने बहुत इस्पष्ट और बहुत जोर दे कर ये कहा है, कि मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना, सामने लोगों के लिए, असामने लोगों के लिए बाद में बताऊंगा, जो सामने लोग हैं आपके मेरे जैसे, मठा हमेशा दुपहर के भोजन के बाद ही पीना, और दूद हमेशा रात के भोजन के बाद ही पीना दूद माने शाम को छे साथ वजे के भोजन के बाद ही पीना और जूस हमेशा सुबह के भोजन के बाद ही पीना सुबह का भोजन माने नाश्ता बागवट जी ने नाश्ता शब्द कहीं नहीं इस्तेमाल किया है सुबह का भोजन आप उसको नाश्ता कैसे तो सुबह के भोजन के बाद जूस, दुपहर के भोजन के बाद मठा, और रात के भोजन के बाद दूद, और वो ये कहते हैं आगे के सूत्र में, कि इनका क्रम उल्टा सीधा मत करना कभी, मन ने सुबह के भोजन के बाद दूद पी लिया, रात के भोजन में जूस पी लिया, या मठा पी लिया वो कहते हैं ये उल्टा करम आप मत करना क्यों नहीं करना तो आगे वो एक्स्प्लेनेशन देते हैं वो ये है बहुत महत्तुका कि हमारे शरीर को मठे का पाचन होने के लिए जो रस की जरूरत होती है रस मने एंजाइम जो एंजाइम या रस की जरूरत होती है वो दु सूर्यास्त के बाद ही होते हैं या सूर्यास्त के समय ही उनकी उत्पत्य शुरू होते हैं और जो रस और एंजाइम की जरूरत जूस पचाने के लिए है वो सुबह ही होते हैं इसलिए आप नियम बना लो ब्रेक फास्ट में जूस लंच में मठा चाच और डिनर में दूद ब जू स्पीकर भेजो या पिला कर भेजो और आप कहेंगे जी पिएंगे नहीं आप जैसी आदत डालेंगे बच्चे वैसे ही होने वाले हैं क्योंकि बच्चे अपने से कुछ नहीं सीखते वो आपका सिखाया हुआ है सारा कुछ तो अब तक आपने बच्चों को दूर पीने क आदत डाली है आज से माफी मांगलो के गलती हो गई हमसे अब हम आपको चाहते हैं कि आप जूस पीके जाओ क्यों जाओ तो उनको ये बात समझाओ शायद समझ जाएं वो भी समझ जाएंगे तो उनकी भी जिंदगी में ये पर्मनेंट हो जाएगा सुबह के नाश्टे के बाद जूस पीना, दुपहर के बोजन के बाद मठा, रात के बोजन के बाद दूर, ये सूत्र है, अभी इसके आगे का सूत्र, बागवट्ट जी कहते हैं कि आप खाने के डिल गंटे के बाद पानी पीएं क्योंकि जठर के अगनी के प्रभाव में खाना डिल गंटे तक रहता है, तो पानी कैसे पीएं? कैसे पीएं पानी? तो हमारे याँ पानी पीने के बहुत तरीके हैं, लोटा मुझ से लगाया, गट-गट-गट-गट उतार लिया, गिलास मुझ से लगाया, गट-गट-गट-गट उतार लिया, क्या ये तरीका? तो बागवट्टी जी कह का बिलकुल गलत है पानी पीने, वो कहते हैं कि पानी को चुस्किया ले लेकर पीए, घूट भर भर के पानी पीए, सिप ले लेकर पानी पीए, ऐसा पानी पीने का नियम, जैसे आप गरम दूद पीते हैं न वागवट जी बिलकुल उसके समकश रखते हैं, कि गरम दूद आ आप जैसे पीते हैं एक एक सिफ या चुसकी लेकर घूट बरके ऐसे ही पानी पीएं। कि अब ये क्यु है ये समझ ले आप एक साथ पूरा पानी उतारें गले के नीचे और एक एक घूट पानी उतारें गले के नीचे दोनों में जमीन आश्मान का अंतर हैं। क्या अंतर है मैं आपको एक महत्तो की बात समझाना चाहता हूँ ये जीवन भर याद रहे तो बहुत अच्छा हमारे पेट में भोजन को पचाने के लिए अगनी होती है और इस अगनी को तिव्र करने के लिए अमल होता है अमल एसिड आप जानते हैं पेट में अमल बनता है अब पेट में तो अमल बनता है और भगवान ने ऐसी व्यवस्था की है कि पेट में अमल दिया है और मू में छार बनता है जिसको लार कहते हैं अप लार अलग अलग नामों से आप जानते हैं तो मुँ में बनती है लार ये है छार और पेट में बनता है अम्ल आप थोड़ा भी अगर विग्यान जानते हैं तो आप जानते हैं कि छार और अम्ल को मिलाओ तो हो जाता है न्यूट्रल अमल और छार आपस में मिलें, तो न्यूटरल होता है माने सामने चीज बनती है जिसको हम लोग कहते हैं लवन एक लवन होता है नमक, वो अलग है, chemistry के लवन की बात कर रहा हूँ तो अमल और छार आपस में मिलते रहें तो न्यूटरल होते हैं अम्ल का मतलब है जिसका pH साथ से कम है और छार का मतलब है जिसका pH साथ के आगे है और नीट्रल का मतलब जिसका pH साथ है यह जो पानी है ना पानी यह ना अम्ल है ना छार है यह नीट्रल है तो बागबटी जी कहते हैं कि पेट आपका अकसर पानी के जैसा रहे तो बढ़िया और जिनका पेट पानी के जैसा मने पेट की अमलता ना बढ़े और पेट का छारपन भी ना बढ़े पी एच साथ के आसपास रहे तो बागवट्टी जी कहते हैं ऐसे व्यक्ति को सौ से ज्यादा वर्ष जीने की पूरी गारंटी है बिना एक भी दवा खाए और बिना चिकित सक के पास जाए अब आपके पेट में अमल बन रहा है मूँ में लार बन रही है अगर पानी आप घूट घूट पीते हैं तो ये पानी के साथ लार मिलके अंदर जाती है और पानी एक साथ गड़ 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 पीते हैं तो कम लार पानी के साथ मिलकर जाएगी ये लार ब करके आपने पानी पिया तो ज़्यादा लार अंदर जाएगी तो अमल को शांत करने में मदद आएगी इसलिए आपका पेट न्यूटरल रहेगा और आपकी जिंदगी बिना किसी दवा और रोक के आराम से सौ डेर सो साल हो जाएगी इसलिए पानी घूट घूट भरके पिये और एक साथ गड़ गड़ पानी पियेंगे तो लार पानी के साथ मिल नहीं पाएगी तो अंतिम रूप में जब वो पहुँचेगा पानी तो खाली पानी होगा और वो उतना न्यूटरलाइज नहीं कर पाएगा पेट को उस तरह से सामान निवस्था में नहीं लापाएग बागबटी जी आगे कहते हैं बहुत ही महत्यों की बात है ये सबाब के लिए वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सिप सिप करके पानी पीएं वो देखें जानवर कैसे पीते हैं चुडिया कैसे पानी पीते हैं चुडिया एक ड्रॉप उठाती है आप ध्यान देना चुडिया एक drop उठाएगी, फिर उसको ऐसे ऐसे मुँ में चलाएगी, फिर पिएगी, फिर दूसरी drop उठाएगी, फिर ऐसे ऐसे चलाएगी, फिर पिएगी, ऐसी कुत्ता है, पानी को चाट-चाट के पिएगा, शेर पानी को चाट-चाट के पिएगा, ज़्यादतर जानवर पानी को ऐसे ही पीते हैं वो जानवर हमसे ज़्यादा स्वस्थ है किसी को डाइबिटीज नहीं है कोई ओवरवेट नहीं है हाँ किसी को डाइबिटीज नहीं, कोई ओवरवेट नहीं किसी को जॉइंट स्पेन नहीं, किसी को कुछ नहीं क्योंकि वो पानी पीने का नियम जानते है बागवट के पक्के चेले हैं ये सब जानवा है बिना बोले और बिना कहे तो आप भी हो जाए बागवट जी कैते हैं कि पानी थोड़ा लीजिये जैसे चुड़िया पीती है उसको मुह में चिडिया ऐसे ऐसे करती है न गुमाती है तो आप भी पानी को थोड़ा गुमाईए फिर पी जाए थोड़ा पानी लीजिए मुह में बरिया पीजिए फिर पानी बरिये फिर बरिये फिर पीजिए ताकि इदर उदर की सब लार पानी के साथ मिलकर अंदर जाए अब वो ये कहते हैं कि जो ऐसे पानी पी लेगा, कोई रोग आने की संभावना नहीं, मने आपके सारे रोगों की एक दवा तो मैंने ये एक्सपरिमेंट शुरू किया, ये मैंने पढ़ा था छे साल पहले, बागबट जी को मैंने छे साल पहले पढ़ना शुरू किया तीन साल पढ़ने में लग गया, और तीन साल समझने में लग गया तो छे साल पहले मैंने ये सूत्र पढ़ा था, मैंने का यार कुछ लोग हैं जो बीमार हैं बहुत, मैंने का तुम करके देख लो बागबट कह रहे हैं, गलत तो रिजल्ट आने वाला नहीं तो आपको सुमकर हरानी होगी, हमारे जो दोस्त हैं, सहयोगी हैं, जिनका वजन बहुत ज़्यादा था, उन्होंने पानी सिफ सिफ करके पीना शुरू कर दिया, और भोजन के डेड़ घंटे के बाद पानी पीना शुरू, ये दो सूत्रों का ही परिनाम है, कि सब के वजन प स्तर किलो का है, बिना कोई दवा खाए, बिना भोजन में कोई बदला होकी है, सिर्फ पानी पीने का तरीका बदला, फिर मैंने डॉक्टरों से बात की, कि ये चक्कर क्या है, तो उन्होंने का बात सीधी सी ये है, कि जो लार है ना, ये दुनिया की सबसे अच्छी ने, तो मनुष्च की लार में भी है, अब वो ये कहते हैं कि भारत के वो मनुष्य या इस्त्रिया और पुरुष बहुती दुर्भागिशाली हैं, जो इस लार को अंदर ले नहीं जा पाते हैं, जैसे तंबाकु खाने वाले लोग थूकते ही रहते हैं, थूकते ही रहते ह महतुपूर चीज को थूक रहें, जिसको बनाने के लिए भगवान ने एक लाख गरंतियां आपके मुह में दी हैं, आप जानते हैं, ये लार पैदा होने में एक लाख गरंतियों का काम होता है, एक लाख गरंतियां हैं, जो राद दिन आपके लिए लार बनाती हैं, और आ आप मेंसे कोई लार थूकने वाला हो, थूकने वाला आदमी, ये तो बागमटन जी की डिक्शनरी में नहीं है, वो कहते हैं कि एक ही कंडिशन में आप कुछ थूक सकते हैं जब कफ बहुत बढ़ा हुआ हो, तबी, बस, उसके अलावा दूसरी कोई कंडिशन नहीं, कि आप थूक हैं, तो यहां तो बिना कफ बढ़े हुए, तंबाकू खाखाके, गुठका खाखाके थूक रहें, तो ये थूकना नुकसान दायक है, गुठका तो नुकसान दायक है, ये तंबाकू तो और भी नुकसान दायक है, उससे भी ज़्यादा थूकना, तो मत थूकिये, त क्योंकि जो भी खाओगे वो चुना है केलशियम है तो अंदर जाएगा और वो केलशियम क्या-क्या अदुमत काम करेगा वो कल बताने वाला हुँ मैं तो वो कहते हैं कि पान भी खाना है तो थूकना नहीं है कत्था है तो थूकना पड़ेगा कथे बिना ही पान खाओ मने हमारे पुराने पूरवज और बुजर्ग जो तंबाकू का नहीं कथे का नहीं सिर्फ चूना लगाके जो पान खाते हैं वो बागवट के चेले सब के सब शिश्य उनके तो वो कहते हैं पान भी खाना दोनों का नाश करता है और चूना वात का नाश करता है तो वो कहते हैं कि पित्त और कफ का नाश कर दिया पान ने चूने ने कर दिया वात का तो वात पित्त कफ तीनों ही संतुलित हैं तो पान खाके तो जिन्दगी भर निरोगी रह सकते यह है तो आपको पानी पीना है गुड़ गुड़ बरके ताकि ज़्यादा लार अंदर जाए और पानी को बच्चों की तरह से मुँ में गुमाईए जैसे बच्चे अक्सर करते ना वो बहुत अच्छी क्रिया है ठीक है? अब आगे चलता हूँ आगे का एक सूत्र है भागबट जी को आ कि पानी कभी भी पीए तो ठंडा ना पीए पेट को दुRस्त रखने के लिए हैं ये सारे सूत्र आज जो मैं कहे रहा हूँ पानी जब भी पीए तो ठंडा ना पीए कैसा पानी पीए जी? तो वो कहते हैं कि आपके शरीर का तापमान देखें, उसके अनुसार के तापमान का ही पानी पियें, माने शरीर के तापमान के बरावर का पानी पियें, माने गुन-गुना पानी पियें, गुन-गुना शब्द है, एक शब्द है कोमबट, कोमबट शब्द गुजराती है, नहीं, मराठी है शाइद, गुन-गुना पानी पियें, नव सेका पानी कहते हैं, राजिस्थान में नव सेका, हलका गरम, हलका गरम गुन-गुना पानी पियें, कभी भी पानी की गर्मी शरीर के तापमान के ऊपर ना हो, ऐसा पानी पियें, तो अब आपका शरीर का तापमा के बराबर रहता है तो ऐसा पानी पीए गुन-गुना ही पानी पीए क्यों अभी मन में प्रशनाएगा क्यों हम तो जी ठंडा पानी पीते हैं फ्रिज का पानी पीते हैं बरफ डाला हुआ पानी पीते हैं तो बागवट जी इसको बहुत अच्छे से समझाते और आधुनिक विग्यान का इसमें मैं जोड कर आपको समझाता हूँ आप अगर ठंडा पानी पी रहे हैं कल पना करिए तो पानी क्या करेगा पेट में जाएगा सीधा सीधा और पेट को ठंडा बनाएगा जिसका जैसा गुण है वो ही तो करेगा ना बरफ का गुण है ठंडा करने का तो बरफ डालकर पानी में आप पी रहे हैं तो बरफ का गुण पानी में आ गया अब पानी आपके पेट को ठंडा करेगा अगर पानी ने पेट को ठंडा किया तो अगर पेट ठंडा हो गया पानी के असर में तो शरीर ठंडा हो जाएगा क्योंकि शरीर के सारे औरगन पेट से ही जुड़े हुए चाहे वो आपका हर्ट हो चाहे किड्नी हो चाहे लीवर हो और अगर शरीर ठंडा हो गया तो जैरामजी किये जाएए यमराज के पास यहाँ फिर आपके लिए कुछ नहीं है तो पानी अगर पेट में गया और उसने पेट को ठंडा कर दिया तो आप ठंडे हुए आप ठंडे हुए तो मर जाएंगे मृत्तिव आएगी तो कभी भी ठंडा पानी ना पिया एक विशलेशन दूसरा विशलेशन कि अगर पानी आपने ठंडा पिया और आपका पेट जीवित है जीवित होने से मतलब फंक्शनल है काम अच्छे से कर रहा है तो तुरंत पेट उस पानी को गरम करने पर लगेगा आपका जो जठर इस्थान है ना रक्त पेट की तरफ जाएगा थोड़ी देर के लिए शरीर के सारे हिस्सों का रक्त जो पेट की तरफ गया है उसने बाकी हिस्सों में रक्त की कमी कर दी मान लीजे हिर्दय का रक्त पेट में चला गया ब्रेन का रक्त पेट में आ गया क्योंकि ब्रेन का सबसे पहले आता है क्योंकि ग्रेविटी का फोर्स है ना काम करता है तो ब्रेन का सबसे पहले आता है हिर्दय का उसके बाद आता है दूसरे अंगों का रक्त सब पेट की तरफ गया तो बाकी अंगों को रक्त की कमी आई और ये कमी हर समय ऐसे ही आती रहे आप ऐसे ही ठंडा पानी पीते रहे ऐसे ही कमी आती रहे पीते रहे कमी आती रहे तो एक दिन वो अंग काम करना बंद कर देंगे क्योंकि उनको रक्त की सप्लाई कम होई है और वो अंगों ने काम करना बन किया तो ब्रेन हैमरेज हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो परेलिसिस हो गया वो अंगों ने काम करना बन किया तो हर्ट अटेक हो गया तो ये सारी बीमारियों को क्यूं बुलाते हैं ठंडा पानी पी के माने ठंडा पानी ना पिया बागवट्टी जी का मैंने मेरे जीवन में भी देखा दुनिया में कुछ ऐसे लोग हैं जो एकदम चिल्ड वाटर पीते हैं अमेरिका में यूरोप में ज़्यादा लोग चिल्ड वाटर पीते हैं पानी को फ्रिज में रखते हैं और वो रखा रहता है चार-पांच दिन खूब थंडा हो जाता है फिर उपर से बरफ डालते हैं फिर पीते हैं इतना थंडा पानी पीते हैं परिणाम क्या देखा है मैंने मैंने उन लोगों को देखा जो चिल्ड वाटर पीते हैं वो सबेरे सबेरे अगर संडास घर में गए टॉइलेट में तो एक एक घंटे बाहर नहीं निकलते कभी कभी तो दो दो घंटे नहीं निकलते बैठे ही रहते अंदर उनको पूछो भाई क्या कर रहे थे दो घंटे टॉइलेट रूम में कहते हैं जी निउस पेपर पढ़ रहे थे मैगजीन पढ़ रहे थे क्यों पढ़ रहे थे टॉइलेट रूम तो निउस पेपर के लिए बनाया नहीं है तो कहते हैं टॉइलेट आती ही नहीं मने स्टूल सुपास होता है नहीं संडास होती ही नहीं उतरती ही नहीं तो क्या करे ऊ- similar और वो वैठे बेटे बैठे कई बार इतने परिशान होजाते हैं कि को तरे तरह की अवाजह निकालते फिर भी नहीं आती pense बहुत नहीं पर बहुत ज़ादा परेशान हो जाते हैं न तो एक गाना गाते हैं एक बार आजा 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 भू तब भी नहीं आदे यह है समस्या माने मैं कहना यह चाहता हूं कि जो लोग बहुत ठंडा पानी पिएंगे उनको एक बीमारी है वो है कौश्ट बद्धता बद्ध कोश्ट होना कौश्टिपेशन का मतलब आपकी जो इंटेस्टाइन है न लार्ज इंटेस्टाइन वो एकदम ऐसी संकुचित हो गई ऐसे रहना चाहिए उसको वो हो गई संकुचित यह ठंडे पानी का असर है तो अगर आपकी लार्ज इंटेस्टाइन ऐसी हो गई तो आपकी जिंदगी भी ऐसी हो जाएगी इसलिए कभी भी ठंडा पानी ना पिये अब परसों एक बात मैंने कही थी कि फ्रिज का रखा कुछ ना खाएं तो यह पानी भी उसी का हिस्सा है फ्रिज का रखा हुआ पानी ना पिये बरफ डाला हुआ पानी ना पिये आईस क्रीम कभी भी ना खाएं क्योंकि वो भी ठंडी है और मैं आपको एक विनमरता पूर्वक कह देता हूँ वो बात वैसे आगे आएगी बागवट्टी जी कहते हैं कि दो विरुद्ध चीज़ अब है दिखा है कि भोजन गरमा गरम कराएंगे अन्त में आइसक्रीम जरूर खिलाएंगे सर्वनाश बुला बुला के हमारा सत्या नाश करते हैं इन्विटेशन देकर बुलाएंगे आओ हमारे यां महमान बनकर तो पहले गरम खाना खाओ पीचे से ठंडी आइसक्रीम ख तो ये जो ठंडे होने की बात है, यहीं पर मैंने आपको जोड़ दी है, वैसे ये कल भी आने वाली है, पर सो सुरी, तो आपके जीवन में ये नियम बहुत ध्यान से पालन करें, सूत्र पालन करें, कि पानी हमेशा घूट घूट पियें, ठंडा पानी कभी न पियें, भोज का जीवन आपका शुरू होता है माने आप जब सोकर उठते तबी से आपका दिन शुरू होता है तो दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पिए दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पिए माने सुबह उठते ही पानी पिए ये है मतलब कहने का दिन की शुरुआत में सबसे पहले पानी पीए माने सुबह उठते ही पानी पीए आयुरवेद के बिभिन चिकितसकों ने और वैद्दियों ने इसको का उशा पान करें उशा पान माने सुबह उठते ही पानी पीना सबसे पहले पानी पीना, दांत धोए बिना पानी पीना, मूँ धोए बिना पानी पीना, कुला किये बिना पानी पीना अगर आप सुबह उठते ही बिना मूँ धोए पानी नहीं पी सकते तो रात को कुला करके सोईए, दात साफ करके सोईए, दंतवंजन करके सोईए, दातुन करके सोईए, उठते ही पानी पीचे, क्यों? कारण पूछिए, कारण उसका ये है, कि रात बर जब आप सो रहे थे, तो शरीर की सारी क्रियाएं तो शितिल हो जाती है, लेकिन ये लार बनने की क्रिया ज्यादा शितिल नहीं होती है चालू रहती है तो राद वर आपने लार बनाई है मुँ में जगे जगे जमा है वो अंदर जाना बहुत जरूरी है क्योंकि वो बेश कीमती है बागवट जी कहते हैं कि ब्रह्मु महूर्थ की जो लार होती है वो बाकी 24 घंटो में सबसे जादा कीमती है तो सुबह सुबह जो लार बन रही है ये अंदर जानी ही चाहिए इसलिए बिना कुला की ये पानी पीने का नियम है इसी को उशा पान कहा जाता है तो सुबह उठते ही पानी पिएं कितना पिएं जी तो उन्होंने एक से सवा लीटर का कैलकुलेशन दिया वयसकों के लिए वयसकों वाने 18 से 60 साल एक से सवा लीटर और 18 से नीचे वाले जो लोग हैं उनके लिए पॉन लीटर माने साड़े साथ सो ग्राम और साथ के उपर वालों के लिए भी साड़े साथ सो ग्राम 750 ग्राम 750 ग्राम मने कम से कम 2 गिलास बुजर्गों के लिए 2 गिलास बच्चों के लिए और 3 गिलास आपके उम्र के लोगों के लिए कम से कम इतना पानी पी है पीने का तरीका मैंने बता दिया वो घूट घूट सिफ सिफ करके ही पीना है, मुँ में घुमा घुमा के पानी पीना है बागवट्टी जी ने ये जो कहा ना सुबह की लार बहुत कीमती होती है, मैंने इस पर थोड़े कुछ एक्सपरिमेंट किये पिछले एकाथ साल, बहुत सारे कुछ पेशेंट ऐसे हैं जिनको डाइबिटीज है और डाइबिटीज की कंडिशन में आप जानते हैं कि कोई घाओ हो जाए घाओ, तो जल्दी भरता नहीं तो मेरे पास ऐसे कुछ आठ दस पेशेंट है, जिनको ऐसी ही कंडिशन है, डाइबिटीज होने के कारण शरीर में फुनसी हो गई, फोड़ा हो गया घाओ बढ़ गया, वो भरता नहीं मैंने उनको दवाएं बं किया, होमियोपैथी का फिर मैंने का बईया, बागबटीजी ने का कि सुबह की लार बहुत कीमती है तुम ऐसा करो, सुबह उठते ही जो लार है उसको लगाओ, तुमारे घाओ पे, और आप देखेंगे, चमतकार पंद्रे से बीस दिन में घाओ भरना शुरू तीन महिने में बिलकुल बराबर एक तो मेरे पास गैंगरीन का प्रेशेंट है, गैंगरीन हुआ, डॉक्टर कहता तब पैर काट नहीं पड़ेगा इसका, कुछ होता नहीं अभी, और कोई, उसने विचारे ने साल बर लार लगा-लगा के यह अपना ठीक कर लिया तब मेरे समझ में आया है कि जानवर हमसे ज़्यादा होशे आ रहे है चोट लगते ही वो चाटना शुरू कर देते फिर मैंने एक और एक्सपरिमेंट किया मेरे पास कुछ छोटे बच्चे हैं जिनको चश्मे हैं आँखों पर अब उनके माबाप बहुत परेशान है कि यह चश्मा कैसे उतरे मोटे मोटे चश्मे हैं चोटे बच्चों तो मैंने उनको भी सिखा दिया देखो सवेरे सवेरे सोकर उठो और मूँ का थूक आँख में लगाओ काजल की तरह से तो बच्चों ने चालू कर दिया बच्चे बहुत बोले होते हैं सीधे होते हैं कोई भी बात अगर समझ में आये तो करते हैं अब आपको हिरानी होगी कि चश्मे उतर गए सिर्फ ये लार लगाने से आप भी करके देख लीजे जिनको भी चश्मे बस अंतर इतना है कि बच्चों को जल्दी उतरे आपको थोड़ा देर में उतरेंगे लेकिन उतर जाएंगे उम्र जादा बढ़ेगी तो थोड़ा दिन करना पड़ेगा कम उम्र में बहुत जल्दी उतर जाएंखों की रोशनी बढ़ानी है तो मू की लार सुबह सुबह की आँखों में लगाईए काजल की तरह से और एक बताता हूँ एक बीमारी आती है जिस को हम कहते हैं कंजयक्टिवाइटिस आँखों की बीमारी है अकसर उसमें आखें लाल हो जाती ह, आँखों में बहुत जलन होती है जैसे खून उतर आया हो आँखों में वो कंडिशन हो जाती है कोई भी आयुर्वेद की दवा आप खाएंगे तीन से चार दिन में ही बीमारी ठीक होती है लेकिन अपकी बार अगर ये बीमारी आए तो आप ये करना सुबह सुबह उठते ही मूँ की लार लगाना 24 गंटे के बाद आपको पता ही नहीं चलेगा बीमारी कहां गए 24 गंटे में ठीक होती है अगर बच्चों में बच्पन से आँखों के ऐसे कोई रोग है जैसे मेरे पास एक छोटा बच्चा है आठ साल का है उसका मैं ट्रीटमेंट कर रहा हूँ उसकी आँखें टेड़ी है वो देखता कहीं है और दिखता कहीं है उसको ऐसा है अब उसके माता पिता गरीब है और वो आपरेशन का खर्चा नहीं उठा सकते उस बच्चे पर मैं यही एक्सपरिमेंट कर रहा हूँ लगबग मुझे चार साड़े चार महीना हो गया है और उसका टेड़ापन जिसको हम लोग हिंदी में केते हैं बहेंगापन उसका बहेंगापन लगातार कम हो रहा है और आखों की पुतलियां बिलकुल बीच में सेट हो रहे तम मुझे थोड़ी जिग्यासा हुई और मैंने एक बहुत बड़े वज्यानिक को पूछा दिल्ली में कि यह लार में क्या है एक्चुली इसका एक्टिव इंग्रेडियंट क्या है तो उन्होंने का भाईया जितने एक्टिव इंग्रेडियंट मिट्टी में है वो सब लार में है तो मैंने आपको बड़ा है मिट्टी में अठारे एक्टिव इंग्रेडियंट्स है लार में वो सब के सब है इसलिए लार शरीर के लिए बहुत ही कीमती है बेश कीमती है इसको कभी नश्ट नहीं करना इसकी मदद से आप बहुत सारे रोग ठीक करते और दो चार बाते बता दूं क्या-क्या रोग और ठीक कर सकते हैं आपके शरीर में कोई दाग हो गया धबा हो गया जैसे जल गए जलने का दाग होता है ना उस पर नियमित रूप से सवेरे की लार की थोड़ी-थोड़ी ना गाषिक करते रहे है छे- आठ मह parallels पर उन्या stronger करते रहे हैं च्छे- टथीए है धग्जिमा हो गया एकजिमा हो गया मालो कराब बीमारी की बात बस इतना है कि साल भर करना पड़े मुफत का इलाज है फोकट का इलाज बागवट जी ने जितने भी इलाज बताये हैं सब फोकट के और मुफत के बाहर जाने की ज़रूरती नहीं है तो आप इसकिन डिसीज में इसका एक्सपरिमेंट करिए आँखों की बीमारियों में इसका एक्सपरिमेंट करिए घाओ हो जाएं कहीं शरीर में उस पर एक्सपरिमेंट करिए फोड़े फिंसियों पर इसका एक्सपरिमेंट करिए मैंने ये चारों एक्सपरिमेंट कियें ब मैंने आज आपको चार सूत्र बताएं, उनको फिर से रिपीट करता हूँ, सूत्र बताना ये चार रिपीट करके खतम फिर प्रश्न, पहला सूत्र मैंने बताया था भोजन अंते विशमवारी, भोजन के अंत में पानी न पियें, लगबग देड़ घंटे के बाद पानी पि हैं, तीसरा सूत्र बताया था कि ठंडा पानी कभी न पियें, हमेशा गुन-गुना पानी पियें और चौथा सूत्र बताया था कि आप सबेरे उठते ही सबसे पहले पानी पियें, ये चारो सूत्र बागवट जी ने कहा है, पेट को दुरुस्त रखने के लिए सबसे आव ठीक है अब आपके प्रश्णों के लिए आदा गंटे का समय जी भाई आपने कहा कि उशा पान करना चाहिए उशा पान भी गुनगुना पानी होना चाहिए है का समय देखिए उशा पान दूसरी बात पान जो कहा आपने खाने के लिए तो पान के साथ क्या-क्या लेना चाहि मैं दूसरे प्रश्ण का पहले उत्तर दे दूँ पान के साथ क्या क्या लेना चाहिए बागवट जी ने पान खाने के लिए बताया है कि एक तो पान जो खाएं है वो ऐसा पान हो जिसका स्वाद कसेला हो कसेला स्वाद मनिए देशी पान सीधी सी बात है विलायती पान मत खाईए देशी पान खाईए तो स्वाद जितना कसेला होगा पान उतना अच्छा होगा और बागवट जी ने एक बहुत गहरी बात कही है जिसको मैं दो-तीन दिन बाद वैसे एक्स्प्लेन करने वाला हूँ कि जो चीज का रंग जितना ज़्यादा गहरा हो जो प्रकरती की पैदा की गई वस्तू का रंग जितना ज़्यादा गहरा हो वो उतनी ही बड़ी आउशदी है जैसे देशी पान ज़्यादा गहरा हरे रंग का होता है और विलायती पान हलके हरे रंग का होता है तो बागबटी जी कहते हैं, हलके रंग की चीज़ें मत खाईए, गहरे रंग की चीज़ें खाईए, तो गहरे रंग वाला पान खाईए, गहरे रंग की जो भी चीज़ें बरपेट खाईए, जैसे बैंगन है गहरे रंग का, जामुन है गहरे रंग का, टमाटर है गहरे एंटी डाइबिटिक हैं, एंटी एस्थमेटिक हैं, इनकी विग्यान ने भी प्रूफ किया है, आज का विग्यान ये कहता है कि जो भी रंग है, किसी भी वस्तु में, वो भगवान का दिया हुआ, कोई न कोई ऐसा रस और एंजाइम है, जो आपको गंबीर बीमारियों से ब मिलाएं, तो कहते हैं कि एक पान में एक ग्राम से जादा चूना नहीं मिलाई ये कभी भी, एक ग्राम, एक ग्राम आप समझते हैं, इतना होता है, चने का दाना होता है ना, आधा तोड़ो और उसका आधा कर लो, इतना एक ग्राम होता है, चने का दाना आधा तोड़ो तो उसमें सौफ खाएं, सौफ. सौफ का नियम उन्होंने बता, सौफ खाएं. दूसरा कहते हैं कि इसमें थोड़ी अजवाइन डाले, अजवाइन. दो-चार दाने, जादाने. और वो कहते हैं लवंग डाले, लवंग, मने लॉंग. और कहते हैं बड़ी इलाइची, और वो कहते हैं कि गुलाब के फूल का रस, मतलब गुलकन्द जिसको आप कहते हैं. ये चीजें उन्होंने बोली हैं पान में नियमित रूप से खाने के लिए. अब इसमें उन्होंने जो बोली नहीं हैं वो बात ध्यान रखिये. सुपारी कहीं नहीं कहा, कत्था कहीं नहीं कहा, तुम्हारे सुपारी और कत्था छोड़ कर ही पान खाएं. ठीक है? तो पान में क्या खाएं? दूसरा इन्होंने जो आपने पूछा कि सुबह का जो उशा पान का पानी है वो भी गुनगुना होना चाहिए. यह बागवट्टी जी कहते हैं, जरूर गुनगुना होना चाहिए. जरूर गुनगुना. वो एक ही कंडिशन में कहते हैं, कि अगर आप तामे के बरतन का रखा हुआ पानी सुबह पी रहे हैं, तो उसको गुनगुना करने की जरूरत नहीं है. बाकी सभी पानी को गुनग कर पी लिया. बाकी कोई भी पानी, स्टील के बरतन वाला है, तो गुनगुना करिए. आप मिट्टी के घड़े का पानी है, तो गुनगुना करिए. और आपके पास क्या होता है पानी भरने के लिए? और तीसरा कोई, ऐल्यूमिनियम में तो पानी कभी मत रखिए. प्लास् पात्र एक उन्हों ने कहा, कि जिसके पानी को गरम करने की जरूरत नहीं सीधे पी सकते हैं. आप बोलेंगे जी क्या रोज दिन भर तामर पात्र का पानी पी सकते हैं? तो जरूर पी सकते हैं तीन महिने, इसके आगे नहीं. ये आप ज़रात सोचिये, ध्यान से. वो ये कह सकते हैं, ये ब्रेक दे दे कर पी सकते हैं, लगातार पिएंगे, तो तावे की अधिकता से होने वाली जो बीमारियां हैं, वो हो जाएंगे हाँ, सुबह तो लगातार पी सकते हैं, सुबह की तो कोई बात नहीं, ये पूरे दिन की बात हो रही है कोई लोग ऐसे हैं कि पूरे दिन ही तावे के बरतन का पानी पीते हैं तो बागवट्टी जी ये कहते हैं कि तीन महीने लगातार पी जी ये पूरे दिन फिर उसके बाद पंद्रबीस दिन ब्रेक दे दीजे पंद्रबीस दिन को दूसरा पानी पिल फिर आप बापस तीन महीने कर सकते हैं, फिर ब्रेक दे दीजे, फिर तो चौबीस घंटे वाले जो लोग है, तामरपात्र का पानी पीने वाले, उनके लिए ये नियम है, सुबह का तो तामरपात्र का ही सबसे अच्छा है, जी, जनके बाद जो रसो और मठा पीने के लिए हाँ, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत बहुत अच्छा सवाल, देखिए इस सवाल को मैं और थोड़ा विक्सित करूँ, मैं इंतिजार कर रहा था, कोई पूछे तो मैं बताओ, ये सवाल कुछ इस तरह का है, कि मठा है न, उसमें पानी ही है, आप जानते हैं, शायद उस आप बागवट्य जी एक तरफ तो कह रहे हैं, कि खाने के बाद पानी मत पियो, और दूसरी तरफ कर रहे हैं, मठा जरूर पियो, दूद जरूर पियो, और फलकारस पियो तो उसमें तो पानी ही है, तो क्या वो पानी जठर अगनी को शांत नहीं करेगा, प्रश्न ये है, ये पूरा नहीं पूछ पाए मैंने पूरा कर दिया तो क्या वो पानी जटर एगनी को शांत नहीं करेगा इसका बहुत ही सुन्दर एक्स्क्लेनेशन बागवट्ट जी करते है वो ये कहते हैं कि पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं ये बार ध्यान से समझे पानी का जो गुण है वो अपना कुछ नहीं है पानी को जिस पात्र में रखा है या जिसमें मिलाया है उसी का गुण वो धारण करता आपने एक पुराना गाना सुना है पानी रे पानी तेरा रंग कैसा फिर आगे है जिसमें मिला दो उस जैसा तो पानी का रंग, गुण और धर्म तीनों ही वही होते हैं वो जहां मिल गया तो आपने पानी को मिलाया दही में तो अब वो पानी का गुण नहीं है अब वो दही का गुण धारन करेगा पानी को आपने मिलाया जूस में, माने फल में, तो फल के जो गुण है वो पानी में आ जाएंगे और पानी है दूद में, तो दूद के सारे गुण वो धारन कर लेगा तो पानी अगर सीधा पी रहे हैं, इंडिपेंडेंट, तब उसके अपने गुण धर्म होते हैं लेकिन मिलाया हुआ पानी जब भी किसी वस्तू के साथ आप पीएंगे, तो उस वस्तू का गुण पानी में आएगा इसलिए मठा पीने को खुली छूट है, पेट भर के पीजिए, दूद पीने को खुली छूट है, पेट भर के पीजिए, जूस पीने को भी खुली छूट है, सादा पानी मत पीजिए, अब दही का गुण क्या है, अटगनी को प्रदीप्त करने का गुण है दही में, क्योंकि जो वस्तू में भी चिकनाई आगई, चिकनाई समझते हैं आप फैट, दही में भरपूर चिकनाई है, दूद से ज़्यादा चिकनाई दही में है, दही से ज़्यादा चिकनाई में है, और सबसे ज़्यादा चिकनाई घी में है, तो बागवट्टी ची कहते हैं कि जिस दूद्ध पिएंगे तो अगनी और प्रदीप्त होती है माने खाने को और जल्दी से पचाएगी खाली पानी अगनी को शांत करता है लेकिन पानी किसी में मिलाया हुआ अगनी को प्रदीप्त करेगा क्योंकि उसके गुण वस्तू के हिसाब से हो जाते हैं जी रजीव भई आइस क्रीम खाने के बाद हम लोग कॉपी या चाई पिके और उसका ये सवा सत्यानाश रीजन बताऊंगा परसों क्योंकि ये परसों आने वाला है देखिए मैं बताता हूँ आपको अभी बता दू कोशुश करूँगा शौर्ट मैं बताऊं क्योंकि और प्रशन के लिए उत्तर के लिए समय रहे हैं कभी भी कोई गरम चीज आप जैसे ही खाते हैं कोई भी गर चाय पिया या कॉफी पिया या गरम दूद पिया या गरम खाना खाया तो पेट फिर वही काम पे लग जाता है क्या काम है पेट का पहले ज्यादा गरम वस्तू को पेट के तापमान पर लाता है पेट आपका पेट का तापमान वही है जो मू का है और बगल का तापमान मू का तापमान में थोड़ा अंतर रहता है लगबग एक से डेल रही तो पेट का तापमान लगबग 49 से 40 डिगरी के आसपास है अब आपने 40 डिगरी से ऊपर की कोई वस्तु खाई जैसे चाय पी तो वो 40 से ऊपर की है कॉफी 40 से ऊपर की है तो तापमान अंदर जो है ना 55 और पाला हुए है तब तक आपने कोई ठंडी चीजए खाली जैसे होनों ने का आईस्क्रीम खाले कॉफी के बाद आई स्कृम खाले अब कंफ्यूजन वहाँ यह होता है कि क्या करें वो पहले गरम कॉफी को ठंडा करे या यह जो गरम संडी आइस क्रीम आई इसको गरम करे तो फिर तो बहुत ही confusion होता है ऐसा confusion जैसे आप गाड़ी चला रहे हैं गाड़ी इसको मैं समझाने के लिए किरा हूँ गाड़ी चला रहे हैं और हर एक ही मिनट में आपको दो-तीन गेर चेंज करने पड़े एक ही मिनट में टॉप गेर से फस्ट में आना पड़े फस्ट से आपको टॉप गेर में जाना पड़े तो कैसे चलेगी गाड़ी जटका देगी तकलीफ देगी ऐसे ही पेट में है कि पेट का एक गियर पड़ा हुआ है, वो गरम कॉफी को ठंडा करने में लगा हुआ है, तब तक आपने आईस्क्रीम खाके, अब पेट को गियर चेंज करना पड़ेगा तुरन, तो इसमें हो जाएगी समस्या, इसलिए कॉफी चाहे के बाद ठंडी आईस्क्रीम कभी भी न पिये, गरम भोजन के साथ कभी भी आईस्क्रीम और बरफ आदी ना खाएं और बरफ आदी के साथ गरम भोजन ना करें, आप जी आपने पानी पिने का जरीका बताए कि सिब्भा इस्टिक लेना, क्या उसका भी कोई जरीका है कि घड़े घड़े पानी पिना, हाँ बहुत अच्छा सवाल है, ये मैं कल बात करूँ, क्योंकि कल वो सूत्रा आने ही वाला है, जी, देखिए इन्होंने एक बहुत अच्छा सवाल पूछा है, दूद को बागवट्टी जी ने बोला है, शाम को ही पीना है, अब इनका प्रश्णी है कि हम सुबह चाए पीते हैं, काफ पुरानी है, ज्यादा से जदा 400 साल पुरानी है, तो चाय काफी के बारे में उनका पूरा शास्त्र मौन है, बन्हें कहीं एक भी सूत्र ऐसा नहीं है, जहाँ चाय और काफी का सिक्रा आता है, हां, काढ़े का जिकरुन अने किया है, वो यह कहते हैं कि जो काढ़ढया, आ के साथ मिलाकर सुबह पिया जा सकता है कोई भी काड़ा जैसे आज आप काड़ा पीने जा रहे हैं वो अर्जुन की छाल का काड़ा है अर्जुन की छाल का काड़ा आप जानते हैं वात को सबसे तेजी से कम करने वाला है शरीर की जो एसिडिटी होती है रक्त की एसिडिटी उससे भी ज़्यादा खराब है रक्त की एसिडिटी। खून की अमलता ही है जो हर्ट अटेक लाती है। तो रक्त की एसिडिटी को कम करने की दुनिया में सबसे बड़ी ताकत अगर किसी चीज में बागवट जी ने बताई है तो वो अरजुन की छाल है। तो आज आप काड़ा पिएंगे अरजुन की छाल का और दुर्भागे से या सौभागे से ये कुछ ऐसा समय है दिसंबर जन्वरी और नवंबर ये बात का ही समय है। शरीर में वायू का प्रकोप ठंड के दिनों में जादा होता है। उस समय अगर आप अरजुन की छाल का काड़ा दूद में बना कर पिएं तो आपके लिए औशदी है। ये काड़ा आउशदी है सुबह के अगर समय नवंबर दिसंबर जन्वरी ये तीन महीने हैं जो बात के महीने माने जाते हैं फिर गर्मियों के महीने पित्त के महीने आ जाते हैं फिर बारिश के महीने और उसके आगे थोड़ा महीना कफ का महीना आ जाता है तो ये बात पि भी है नहीं इस देश में बनता भी नहीं तो आप सुबह दूद पी नहीं चाहते हैं तो काड़े के रूप में पीजिए माने सुबह दूद पी नहीं है ना तो उसमें अरजुन की छाल का पाउडर डाल के पीजिए तो दो फाइदे होंगे बविश्य के लिए आपको हर्ट अरटेक फ्री होने की गारंटी बविश्य के लिए और अब तक आपने जो कच्रा खा लिया है इसके निकल जाने की गारंटी क्योंकि ये जो अरजुन की छाल का पाउडर है रक्त को सबसे ज़्यादा शुद करता है और कच्रा रक्त में ही सबसे ज़्यादा जमा होता है ज 40 रुपई किलो मिलती है क्या वाओ 40 रुपई किलो 20 रुपई किलो 20 रुपई किलो अरजुन की चाल मिलती है और 1.500 रुपई किलो चाहे मिलती है और 1.400 रुपई किलो कौफी मिलती है और 20 रुपई किलो अरजुन की चाल मिलती है तो कुछ तो होशियार बनिये, मारवाडी बनिये, कुछ तो अपने रक्त में लाईए, मारवाड का, राजिस्थान का, गुजरात का, तो 20 रूपए किलो की अरजुन की छाल, नियमित रूप से आप पीजे, मैं आपसे विनमरता पूरवक कह रहा हूं, कि आप सब अपने घर में, तीन महीने, ये जो नवंबर, दिसम्बर, जन्वरी, अभी तो दिसम्बर पूरा तो निकल गया, लेकिन जन्वरी अभी बाकी है, तो 30 दिन आगे जन्वरी के, रोज सवेरे अरजुन की छाल का पाउडर दूद में डाल कर पीते रहिए, और अगले साल का याद रखि एक गिलास दूद, तो आधा चम्मच अरजुन की छाल का पाउडर, आधा चम्मच मने टी स्पून, और इसमें अगर गुड मिलाएंगे तो बहुत अच्छा, गुड, गुड नहीं मिले तो एक गुड जैसी चीज आती है, काकवी, काकवी आप समझते हैं, गुड को बनने से पहले की स्टेज है, वो तरल गुड होता है, तरल गुड, लिक्विड फॉर्म का गुड, वो काकवी कहलाता है, तो या तो काकवी, या तो गुड, नहीं मिले तो खांड, खांड आप समझते हैं, और कुछ भी नहीं मिले तो बूरा, शक्कर नहीं, क्योंकि बाग बट् साल से शुरू हुआ है, जी, मिश्री बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आपने कहा, मुझे भूल गया, मैं आप से पहले ही कहना चाहता है, मिश्री, मिठाईयों में मिश्री सबसे उचे स्थान पर है, गुड से भी उची है, मिश्री, तो मिश्री मिले शुद, तो वो ड प्राजिस्तान में बनता है, बिहार में बनता है, उत्तर प्रदेश में, यहां का नहीं, चीनी को पीस के बुरा, वो चीनी ही है, बुरा नहीं, सोट है तो बहुत अच्छा है, सोट जो है, अरजुन चाल सोट अगर मिला के उपयोग करें, तो सर्वोत्तम बात नाशक काड़ होता सर्वोत्तम अर्जुन चाल और सोंट दोनों का ही गुण है वात को खतम करने का तो वात के रोगी तो जरूर पिया है इसको और वात के रोग क्या-क्या है यह आप जानते हैं कल और परसों चाहक में नहीं लेना चाहिए देखिए इसमें सूत्र एसा है मैं आगे बताऊंगा ये थोड़ा आज के समय के हिसाब से बहुत जरूरी भी है जैन अगर आप में से कोई है तो मेरी बात तुरन समझ जाएंगे दूइदल दूइदल समझते हैं एक दाल के जिसके दूइदल के साथ दही का निशेद है बागवट्टी जी ने भी कहा है महावीर स्वामी ने भी कहा है गौतम रुशी ने भी कहा है दूइदल के साथ दही का निशेद है तो अब इनका प्रश्ण है कि हमने तो दाल चावल खाया चावल तो ठीक है दाल तो दूइदल ही है अरेर की खाये मूं की खाये मसूर की खाये तो दूइदल है तो दूइदल के साथ दही कैसा तो उसके लिए बागमट्टी जी कहते हैं कि कभी भी दुईदल के साथ अगर दही खाएं तो अच्छा है ना खाएं लेकिन खा रहे हैं तो दो बातों का ध्यान रखें कि दही की तासीर बदलें और उसकी तासीर को बदल कर जैसी दाल है वैसी तासीर करें मने दही का प्रोटीन कंटेंट बढ़ाएं वैसे तो है और ज़्यादा बढ़ा तो इसके लिए बहुत सरे लुपाए है आपके रसोई में रसोई में तीन चीज़ें ऐसी है जो दही की तासीर को तुरंट बदलती है एक तो है जीरा जीरा दूसरा है सेंधा या काला नमक सेंधा या काला ये जो आज नमक आ रहा है इसकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं आयोडीन युक्त नमक नहीं सेंधा नमक या काला नमक तीसरी है अजवाइन तो मेरा ऐसा निवेदन है कि अगर आप ताक पी रहें दाल चावल के साथ तो अजवाइन का जीरे का बगहार ले ले और थोड़ा सेदा नमक डाल ले फिर पी ले अजवाइन जीरे का बगहार लेकर बगहार लेना तो आप समझते हैं न बगहार शब्द तो तो बगहार ले ले हैं अजवाइन जीरे का और थोड़ा सेंदा नमक, फिर ताक पिएं, माने मज्जिगे पिएं, माने मठ्ठा पिएं अदरक, अदरक की जगे सूट दही में कभी भी अदरक उपयोग नहीं होता, सूट उपयोग होता अद्रक और सूट में थोड़ा अंतर है सूट तो अद्रक से आता है लेकिन सूट का गुण अद्रक से ज़्यादा है फूट्स खा सकते हैं भरपेट वैसे फूट्स का बागवट्ट जी कहते हैं सुबह खाएं खाली पेट तो सबसे अच्छा माने नाश्टा ही फूट का करें जूस भी पहिना है तो फूट का पी है तो सुबह का समय फूट्स के लिए सबसे अच्छा है लेकिन बाकी समय में भी आप फूट्स कभी भी खा सकते हैं जो प्रकरती के द्वारा पकाया गया प्रकरती के द्वारा पकाया गया मने केलशियम कारवाइड मिलाके नहीं पकाया गया हाँ बिलकुल चाच शरीर के लिए ठंडा करता तो बच्चों को भी दे सकते हैं दे सकते हैं जी दे सकते हैं बिलकुल अजवाइन डालके बच्चों को तीन महिने के बच्चे को छूट ले सकते हैं, आप चूँकि मदरास में रहते हैं इसलिए छूट ले सकते हैं, गर्मी के दिनों में सवेरे का पानी तो गुनगुना ही रखिए, बाकी दिन का पानी अगर आप पिए तो मिट्टी के बरतन का भी पी सकते हैं, सन बर्न, सन बर्न के लिए लार बहुत देखिए आप मेंसे किसी भी माता या बहन को डार्क सर्किल की समस्या हो आँखों के नीचे काले काले गहरे हैं नियमित रूप से सुपह उठकर अपने लार की मालिश करते रहिए आपके सारे डार्क सर्किल बिल्कुल चले जाएंगे फेर एंड लवली से जादा प्रभावी है जो मिट्टी के घड़े का पानी है वो रूम तापमान से थोड़ा ही कम है जैसे रूम टेंपरेचर 25 डिगरी होगा तो मिट्टी के घड़े का पानी 23 डिगरी तक होगा तो जादा ठंडा नहीं है ये जो फ्रिज का पानी है ये चार डिगरी का होगा तीन डिगरी का होगा ये बहुत ठंडा है स्वदेशी द्वारा भारत को फिर से सोने की चिडिया बनाने के लिए भूग गरीबी और बेरुजगारी को जड़ से खत्न करने के लिए तथा देश के ग्रामिन जनों को स्वाव लंबी बनाने के लिए स्वदेशी अपनाने का संकल पले महात्मा गांधी, सुबाश चंद्रबूस, भगस्सीहिं, लोकमान्य तिलत जैसे हजारों क्रांतिकारियों के सपनों का भारत बनाने वाले इस अभ्यान से चुड़े और स्वदेशी अपनाए स्वदेशी यानि भारत को सोने की चिडिया बनाने का दर्शन राजयो भाई के सबनों को पूरा करने के लिए भारत को स्वदेशी बनाने के लिए स्वदेशी का विचार जन जन तक पहुचाने के लिए स्वदेशी अपनाने और देश को खुशाल बनाने के इस अभ्यान में शामिल हो स्वदेशी सामानों की सूची जानने के लिए स्वदेशी सामानों की उपलब्धता के लिए और स्वदेशी चिकिस्ता से अपने शरीर को बिना दवा के स्वस्त रखने के लिए सेवागराम वर्धा के कार्याले में संपर्क करे राजियों भाई के विजारों को गाउं गाउं में पहुचाने के लिए उनकी सीडी को निशुल्ख वित्रन करवाए स्वदेशी चिकिसा के कैम्प लगा कर बिमारियों को बिना दवा के ठीक करे देश का पैसा देश में रहे और हमारा देश समरुद्ध बने स्वदेशी अपनाए स्वदेशी सामानों की विस्तरत जानकारी के लिए हमारे शुद केंद्र पर संपर्ट